Hello guys, welcome back to my YouTube channel Cross to Hurdle. और दोस्तों आपका स्वागत है एक नई वीडियो में, जिसमें हम अपना पेपर डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे जो आपका पेपर हुआ था JULY 2017 में SCIENTIST-B की पोस्ट के लिए, जो आपका NIELIT कराता है। और इससे पहले हमने इस पेपर का जो पहला पार्ट डिस्कस कर लिया था, जिसमें हमने देखे स्टार्टिंग के 10 टेक्निकल क्वेश्चंस। अब आज हम आगे के जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं वो सारे में डिस्कस किए जाएंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। अब देख सकते हैं आपका जो पहला क्वेश्चन पूछा गया था कंट्रोल सिस्टम से कि the transfer function C S by R S. तो आपके पास एक ब्लॉक डायग्राम दिया हुआ था जिसमें आपका आउटपुट सी एस है और इनपुट आर एस है। इसका जो रेशियो पूछा गया था the transfer function C S by R S. तो सबसे पहले इस पर, इस क्वेश्चन में क्या करना होता है, इस तरीके के जो आपका जो डायग्राम दिया हुआ उसका हम S F G signal flow diagram आपका जो ड्रॉ कर लेंगे। और आप देख सकते हैं जो इसका एस एफ जी हो जाएगा उस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपका जो C S by R S आपको फाइंड आउट करना है। आपको क्या, आपको पता ही है कि जो मैसन गेन फार्मूला होता है उसके अकॉर्डिंग हम C S by R S find out कर लेंगे। और इस जो आपका ट्रांसफर फंक्शन आपको मिल जाएगा that is G one G two plus G two plus G one. That means आपके जो नंबर ऑफ फॉरवर्ड पाथ हो जाएंगे from R S to C S. पहला जो फॉरवर्ड पाथ आपका हो जाएगा G one G two S, second one हो जाएगा जी वन, सेकेंड हो जाएगा आपका जी टू एस, ठीक है, आपका सेकंड हो जाएगा D G two S, and the third one is जो इसका जो गेन हो जाएगा यूनिटी हो जाएगा। एंड द ऑप्शन आपको जब सही हो जाएगा option C will be the right answer for this question. ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन भी आपका कंट्रोल सिस्टम से पूछा गया था। आपसे क्या पूछा गया था कि if the characteristic equation of a close loop transfer function, close loop system is S square plus two S plus two, then what is the system is. जो सिस्टम का नेचर पूछा गया कि सिस्टम आपका ओवर डैम्प्ड होगा, क्रिटिकली डैम्प्ड होगा, अंडर डैम्प्ड होगा या फिर अनडैम्प्ड होगा। तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन में क्या करना होता है कि जो आपको कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन दी गई है आपकी क्लोज लूप सिस्टम की, इसको जो हम सेकेंड ऑर्डर जो आपकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन होती है standard that is S square plus two, two zeta omega N S plus omega N square, इससे हम कंपेयर करेंगे जो आपके गिवन इक्वेशंस में, जो आपका गिवन क्वेश्चंस में इक्वेशन दे रखी है that is S square plus two S plus two. यहाँ से कंपेरिजन के बाद आपको क्या मिल जाएगा, जो आपको नेचुरल फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वो हो जाएगी omega N is equal to under root two, और साथ ही साथ जो आपका जीटा की वैल्यू या फिर आप कह सकते हैं जो डैम्पिंग फैक्टर आपका हो जाएगा for given transfer function that is Z two zeta is equal to one by root two और one by root two is less than one, that mean जो आपका गिवन सिस्टम हो जाएगा वो एक अंडर डैम्ड सिस्टम हो जाएगा। एंड द ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, option C will be the right answer for this question. ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका इजी क्वेश्चन था, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से पूछा गया था कि the following circuit can be represented है। तो आपका जो सर्किट का आउटपुट एफ है उसका एक्सप्रेशन पूछा गया था। साथ ही साथ आप देख सकते हैं जो आपके सर्किट में इनपुट दिए गए हैं that is A B and C, और आपके जो गेट लगे हुए हैं that is NOR gate, AND gate, AND gate, NOR gate, NOR gate and NOR gate. ठीक है, तो आपके नॉर गेट और एंड गेट का एक कॉम्बिनेशन है। और सर्किट में आपसे क्या पूछा गया, what is the expression of the output. ठीक है, तो आपका एक्सप्रेशन ऑफ द आउटपुट आप देख सकते हैं कि आफ्टर सॉल्विंग द गिवन आपका जो अब सर्किट है उसमें सारे जो आपके इनपुट्स दिए गए हैं उनको जब आप अप्लाई करेंगे इनपुट टर्मिनल पे आपके जो गिवन गेट्स हैं, उसके बाद जो आपका सर्किट्स का आउटपुट मिलेगा that is F is equal to C bar. अब आपका थ्री वेरिएबल के मैप ड्रॉ कर लेंगे for C for C bar के लिए, तो आपका एक्सप्रेशन मिल जाएगा F A B C is equal to min terms zero two four six and the option आपका जो सही हो जाएगा option C will be the right answer for this question. चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया था नेटवर्क सिस्टम से कि a network port a network a two port network is described by the relation V1 is equal to 2I1 plus 3 V2 and the I2 is equal to minus I1 plus 2 V2, then what is the Z parameter of such network. तो इसमें आपका जो टू पोर्ट नेटवर्क्स में आपके जो पैरामीटर्स होते हैं, जो आपको वैल्यूज़ दे के क्वेश्चन में दी गई हैं वो आपकी एच पैरामीटर की दी गई हैं, और आपसे क्या पूछा गया है कि जेड ट्रांसफॉर्म पैरामीटर्स क्या होंगे। तो यहाँ पे एक रिलेशन होता है in the in between H parameter and Z parameter. आप देख सकते हैं कि जो रिलेशन होता है एच पैरामीटर और जेड पैरामीटर में उसकी वैल्यूज होती हैं। जेड वन वन की वैल्यू होती है H one one, Z two की वैल्यू होती है जेड वन टू की वैल्यू होती है Z one two by Z two two, Z Z Z Z two one की वैल्यू होती है minus Z two one upon Z two two and the Z two two की वैल्यू होती है one by Z two two. तो यहाँ से आपको क्वेश्चन में एच वन वन और H two two, H two one और एच टू टू की वैल्यूज़ आपको क्वेश्चन में दे रखी हैं। यहाँ से आप जब सारी चीज़ें सॉल्व करेंगे तो आपको आपकी मैट्रिक्स मिल जाएगी और जो आपका मोस्ट सुटेबल आंसर हो जाएगा that is option D will be the right answer कि जो आपको जेड पैरामीटर्स की वैल्यू हो जाएगी that is three point five, one point five, zero point five and zero point five. Option D will be the right answer for this question. ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन भी आपको पूछा गया था आपका जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स है, आपके दो फंक्शंस की वैल्यू दे रखी थी that is F one, F two and F three, और ये जो एफ वन और एफ टू आपके एक एक्सनॉर गेट पे अप्लाई किए जा रहे हैं, साथ ही साथ एफ थ्री एंड जो आपका एफ वन और एफ एफ टू का एक्सनॉर आउटपुट है वो एक एंड गेट पे अप्लाई किया जा रहा है, और उसके बाद जो आपका ओवरऑल आउटपुट है वो वाई से डिनोट किया गया है। और आपकी जो वैल्यूज़ दे दी है क्वेश्चन में एफ वन की that is min term zero one two three, F two की वैल्यू दे रखी A B C D that means four variable zero one two three five six nine. इसमें आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है, जो एफ थ्री की वैल्यू दे रखी है that is A B C D, वो आपकी मैक्स टर्म में दे रखी है, तो मैक्स टर्म में जो आपकी वैल्यू दे रखी है वो आपको मिन टर्म में लिख लेनी है। एफ थ्री की वैल्यू आपको मिन टर्म में मिल जाएगी zero one two three five six nine, और आपको जो आपका आउटपुट मिल जाएगा that is Y is equal to zero, और इसका एक्सप्रेशन जो हो जाएगा वाई का that is Y is equal to F S, या फिर आप कह सकते हैं F three dot F one XNOR F आपका जो F one XNOR F two हो जाएगा और आपकी जो वैल्यू हो जाएगी वाई की that is is equal to zero. C will be the right answer for this question. बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स से पूछा गया था कि for real values of x the minimum value of f x given by e to the power x plus e to the power minus x. तो आपसे आपके पास एक फंक्शन दिया हुआ था that is f x is equal to e to the power x plus e to the power minus x, और आपसे क्या पूछा गया था what is the real value of x for the minimum value of f x. तो आपको मैक्सिमम, मैक्सिमम मिनिमम थ्योरम से आपकी जो फंक्शन एफ एक्स की मिनिमम वैल्यू पूछी गई थी, तो according to maximum minimum theorem आपको क्या दिया हुआ कि आपको एक फंक्शन दिया हुआ है that is f x is equal to e to the power x plus e to the power minus x. यहाँ से आपको सबसे पहले first derivative and second derivative find out कर लेना है। उसके बाद आपका जो फर्स्ट डेरिवेटिव होता है उसको जीरो के इक्वल पुट करने के बाद यहाँ से आपको एक एक्स की वैल्यू मिल जाएगी that is x is equal to zero. इसको हम पुट करेंगे एफ डबल डैश एक्स में और आपकी जो फंक्शन की वैल्यू आएगी दैट इज़ निगेटिव, ठीक है, एक्स की वैल्यू निगेटिव आती है और आपका जो फंक्शन की वैल्यू हो जाएगी at x is equal to zero पे, इसको जब हम एफ, एफ एक्स में पुट करेंगे तो यहाँ से f x at x, x is equal to zero पे आप देख सकते हैं जो आपकी फंक्शन की वैल्यू हो जाएगी that is one plus one is equal to two and the option A will be the right answer for this question. चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका कम्युनिकेशन सिस्टम से पूछा गया था रैंडम वेरिएबल्स चैप्टर से कि the probability density function of a random variable x is given is shown below. Option value of की ए, ए पूछी गई थी। तो आप देख सकते हैं आपके पास एक डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन दिया हुआ है that is represented by P x और उसकी जो लिमिट्स दे रखी हैं that is minus three to plus three, और साथ में आपका एक वैल्यू जो टू है उसकी भी दे रखी है। तो इस तरीके के जो आपका फंक्शंस होते हैं that is probability density function random variable of x का जो हो जाएगा, इसमें जो आपकी ए की वैल्यू हो जाएगी that is value of A is equal to one upon B plus A. B plus A मतलब जो आपका फंक्शन है उसकी जो लिमिट्स हैं, तो यहाँ पे लिमिट्स आपकी थ्री और टू है, तो आपका जो वैल्यू हो जाएगी ए की that is one upon B plus A that means one upon three plus two. Option यहाँ पे आपका है option C will be the right answer. A की वैल्यू आपकी हो जाएगी वन बाई फाइव।